पवन सिंग के साथ जल्द ही स्टेश शो करती निजर आ सकती है रानो मंदल जी हाँ ऐसी खबर है कि रानो मंदल जल्द ही भोचपुरिया पावर स्टार पवन सिंग के साथ स्टेश शो करती निजर आएंगे खबर है कि रानो मंदल की गायकी से इंप्रेस होकर बोचपुरिया पावर स्टार पवन सिंग ने उन्हें अपने स्टेश शो पर नियोता दिया है गाना गाने के लिए वैसे ये स्टेश शो कब कहा कैसे होगा इसकी इनफॉर्मेशन भी हम देंगे क्योंकि ये अभी उर्ती उर्ती खबरे हैं कि पवन सिंग उनके साथ अपने स्टेश शो पर गाना गा सकते हैं खेर आपको बता दे कि रानो मंदल को हर कोई सुनना चाहता है फिर वो चाहे एक छोटा बच्चा हो या फिर बुजुर्ग क्योंकि रानो मंदल अपने गायकी से सभी को खुश कर चुकी हैं रानो मंदल की लोगपरेता का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि हिमेश शम्या ने उनके साथ सौंग रिकॉर्डिंग अभी पूरी नहीं की है पूरी तरह से वो गाना अभी मार्केट में आया नहीं है कि वो गाना भी वाइरल हो चुका है और आपको बता दे कि रानो मंदल अगर कोई भी गाना गा रही है तो वो तुरंत का तुरंत वाइरल हो जा रहा है लोग उसे सुनना चाह रहे हैं और रानो मंदल की लाइफ से जुड़ी हर एक इनफॉर्मेशन जानना चाह रहे हैं आपको बता दे कि रानो मंदल से जुड़ी हर एक छोटी से information मीडिया में वाइरल हो रही है साथ ही साथ जो भी उन्हें सुन रहा है वो डिमांड कर रहा है कि रानो मंडल को और भी गाना गवाया जाए ताकि उनकी आवाज और भी लोगों तक पहुचे वैसे भोचपुरी इंडस्ट्री भी उनके टैलेंट से अचूती नहीं है सुनने में आया है कि खेसारी लाल यादो के अलावा पवन सिंग और भी कई बड़े-बड़े संगीत कार है जो रानो मंडल को भोचपुरी फिल्मों में गाना गाने का मौका दे सकते हैं तो आप इस बात का इंतिजार कीजिए कि कब पवन खेसारी और निरहुआ के साथ रानो मंडल नजर आएंगी स्टेश शो और गाना गाते हुए मोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्स्क्राइब करना बिल्कुल नहीं हुए मुपुरी जगत की हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं हुए